नमस्कार, सुनो कहानी में आपका स्वागत है। कहानी के पिछले भाग में हमने जाना कि चंदर डॉक्टर शुकला के साथ कॉन्फरेंच के लिए लखनव जाता है। और सुधा घर पर अकेले महराजिन के साथ रुपती है। जहां वो चंदर और डॉक्टर शुकला का एक भी खतना आने पर बहुत उदास हो जाती है। और खाना पीना सब छोड़ देती है। तभी उसी दौरान उसकी मुलाकात पम्मी से होती है जो कि डॉक्टर शुकला से मिलने उनके घर आई थी। उनके बीच चंदर को लेकर काफी बाते होती हैं जो कि हमने पिछले भाग में सुनी। अब आगे। उसे बहुत कुछ सुधा। के है सुधा। सहसा कमरे से कोई बोला। चंदर है। सुधा ने कहा। चंदर बुआ आ गई और कमरे से बुआ जी बाहर आई। प्रणाम बुआ जी। चंदर बोला और पैर छोने के लिए जुका, हाँ हाँ हाँ, भुवा जी तीन कदम पीछे हट गई, देखता न, हम पूजक धोती पाइने हैं, यह के है सुधा, सुधा ने भुवा की बात का कुछ जवाब नहीं दिया, चंदर चलो अपने कमरे में, यहाँ भुवा पूजा करेंगी, चंदर अलग हाटा, भुवा ने हाथ के पंच पात्र से वहीं पानी छिड़का और जमीन फुकने लगी, सुधा बिंती को बेग देओ, भुवा जी ने धूब दानी में महराजिन से कोईला लेते हुए कहा, सुधा अपने कमरे में पहुच कर, चंदर को खाट पर बिठा कर नीचे बैठ गई, अरे उपर बैठो, नहीं हम यहीं ठीक है, कहकर वह बैठ गई और चंदर की पैंट पर पैंसिल से लकीरे खीशने लगी, अरे यह क्या कर रही हो, चंदर ने पैर उठाते हुए कहा, तो सुधा एक उत्सव में हम लोग भी गए और एक मिनिस्टर भी पहुचे, कुछ सोशलिस्ट, कम्योनिस्ट और मजदूरों ने विरोध प्रदर्शन किया, फिर तो पुलिस वालों और मजदूरों में जम कर लड़ाई हुई, वै तो कहो एक बेचारा सोशलिस्ट लड़का था कैलाश मिश्रा, उसने हम लोगों की जान बचाई, वनना पापा और हम दोनों ही अस्पताल में होते, अच्छा पापा ने हमें कुछ बताया नहीं, सुधा घवरा कर बोली और बड़ी देर तक बरेली उपद्रव और कैलाश मिश्रा की बाते करती रही, अरे बाहर कौन गा रहा है, चंदर ने सहसा पूछा, बाहर कोई गाता हुआ आ रहा था, और चंदर को देखते ही उस लड़की ने चौक कर कहा, अरे शन भर स्तब्ध, और फिर शरम से लाल होकर भागी बाहर, अरे भागती क्यों है, यही तो चंदर है, सुधा ने कहा, लड़की बाहर रुक गई और गर्दन हिला कर इशारे में कहा, मैं नहीं आऊंगी, मुझे शरम लगती है, अरे चली आ, देखो हम अभी पकड़ लाते हैं, बड़ी जक्क है यह, कहकर सुधा उठी और वे फिर भागी, सुधा पीछे पीछे भागी, थोड़ी देर बाद सुधा अंदर आई, तो सुधा के हाथ में उस लड़की की चोटी और वे बैचारी बूरी तरह अस्त व्यस्त थी, दांच से अपने आचल का छोर दबाय हुई थी, बाल की तीन चार लटे मुँपर जुक रही थी और लाच के मारे सिम्टी जा रही थी, और आखे थी कि मुस्काई या रोए या तैह ही नहीं कर पा रही थी, देखो चंदर, देखो, सुधा हाफ रही थी, यही है बिंति मुटकी कहीं की, इतनी मोटी है कि धम निकल गया हमारा, सु जिशे शरम ने तो दूना बना दिया था, एक हाथ से अपनी चोटी पकड़े थी, दूसरे से अपने कपड़े ठीक कर रही थी, और दाथ से आचल पकड़े हुए थी, छोड़ दो से, यह क्या है सुधा, बड़ी जंगली हो तुम, चंदर ने डाट कर कहा, जंगली मैं हू या यह, चोटी छोड़ कर सुधा बोली, यह देखो, दाथ काट लिया है इसने, सचमुझ सुधा के कंधे पर दाथ के निशान बने हुए थे, चंदर इस संभावना पर बेतहाशा हसने लगा कि इतनी बड़ी लड़की दाथ काट सकती है, क्यों जी, इतनी बड़ी हो गई वैं पल्ला ठीक से ओड़ चुकी थी, बोली, नमस्ते, चंदर और सुधा दोनों हस पड़ी, अब इतनी देर बाद याद आई, चंदर और भी हसने लगा, बिंती, ए बिंती, बुआ की अवाज आई, बिंती ने सुधा की और देखा और चली गई, और कहो सुधी, चंदर पोला, क्या हाल चाल रहां यहां, फिर भी एक चिठी भी तो नहीं लिखी तुमने, सुधा बड़ी शिकायत के स्वर में बोली, हमें रोज रुलाई आती थी, और तुम्हारी वो आई थी, हमारी वो, चंदर ने चौक कर पूछा, अरे हां, तुम्हारी पम्मी रानी, अच मेरी तस्वीर देखकर, अच्छा, और थी कहां मेरी तस्वीर, अब तुम तो बहस करने लगे, हम कोई वकील है, तुम कोई नई बात बताओ, सुधा बोली, हम तो तुम्हें बहुत-बहुत बात बताएंगे, पूरी कहानी है, इतने में बिंती आई, उसके हाथ में एक तस तस्तरी में कुछ मिठाई थी और गिलास में शर्बत, उसमें लाकर तस्तरी चंदर के सामने रख थी, ना भाई, हम नहीं खाएंगे, चंदर ने इंकार किया, बिंती ने सुधा की और देखा, खा लो, लगे नकरा करने, लखना उसे आ रहे हैं न, तकल्लुफ नकरें तो म चंदर हस दिया, मगर कुछ बोला नहीं, बिंती चली गई, बड़ी अच्छी लड़की मालूम पढ़ती है, चंदर बोला, बहुत प्यारी है, और पढ़ने में हमारी तरह नहीं है, बहुत तेज है, अच्छा, तुमारी बढ़ाई कैसी चल रही है, मास्टर सहाब बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, और चंदर, अब हम उनसे दुनिया भर की खूब बाते करते हैं, और वे हैं कि बस हम से सर नीचे किये रहते हैं, एक दिन पढ़ते वक्त हम गरीब पास में रखकर खाते गए, उन्हें मालूम ही नहीं हुआ, उनसे कवीता तो सुनवा दो एक दिन सुधा बोली, चंदर ने कुछ जवाब नहीं दिया और डॉक्टर साहब की कमरे में जाकर किताबे उलटने लगा, इतने में बुआ जी का तेत स्वरा आया, हमें मालूम होता कि मुझ होसी हमके ऐसी नाक चड़ेई हैं, तो हम पैदा होते गला घोट देट, हरे राम, अकास सिर पर उठाए हैं, क्या घंटे से निर्यात निर्यात गटाई फट गई, ये बोलत नहीं जैसे साप शूग गया हो, प्रोफेसर शुकला के घर में वै नया सांस्कृतिक तत्व था, कितनी शालींता और स्षिष्टता से वह रहते थे, कभी इस तरह की भाशा भी उनके घर में सुनने को मिलेगी, इसकी चंदर को जरा भी उम्मीद न थी, चंदर चौक कर उधर देखने लगा, डॉक्तर शुकला समझ गए, कुछ लजजित से और मुस्कुरा कर गलानी छिपाते हुए से बोले, मेरी विद्वा गहन है, कल गाउं से आई है लड़की को पोचाने, क्या हुआ आखिर, डॉक्टर शुकला ने पूछा, कुछ नहीं, बिंती ने पूजा का पंच पातर उठाकर ठाकुर जी के सिंगासन के पीछे रख दिया था, उन्हें दिखाई नहीं पड़ा, तो गुस्सा बिंती पर उतार रही है, इतने में फिर उनकी आवाज आई, प अलो हम चलते हैं, डॉक्टर शुकला ने कहा, सुधा वहीं रह गई, चंदर से बोली, ऐसा बुरा स्वभाव है बुवा का, कि बस बिंती ऐसी है, कितना परदास्ट कर लेती है, बुवा ने ठाकुर जी का सिंगासन साफ करते हुए कहा, रुवत काहें हो, कौन तुमारे मा बाप को गरियावा है, कि असवा धरकाय रही हो, इसब चोचला अपने ओको दिखाये जाके, दुई महीना और है, अब इन से उधियाई न जाओ, अब अभध्रता सीमा पार कर चुकी थी, बिंती, चलो, कमरे के अंदर हटो सामने से, डॉक्टर शुकला ने डांट करका, अ अवे चर्खा बंध होगा या नहीं, कुछ शरम हया है या नहीं तुम में, बिंती सिसकते हुए अंदर गई, स्टडी रूम में देखा कि चंदर है तो उल्टे पाउं लोट आई सुधा के कमरे में, और फूट फूट कर रोने लगी, डॉक्टर शुकला लोट आए, अब ह अच्छा जाओ, हमारा खाना पर सो, चंदर तुम अपना काम यहां करो, यहां शोर जादा हो तो तो तुम लाइब्रेरी में चले जाना, आज भर की तकलीफ है, चंदर ने अपनी कुछ किताबें उठाई और उसने चला जाना ही ठीक समझा, सुधा खाना पर उसने चली यह घंटी के भक्ती भावना भरे मधुर स्वर में सुनाई नहीं देता था, लेकिन बुवा जी दूसरे दिन गई नहीं, जब तीन-चार दिन बाद चंदर गया तो देखा बाहर के सहन में डॉक्टर शुकला बैठे हुए हैं, और दर्वाजा पकड़कर बुवा जी खड कितने इत्रों से देखने लगी, डॉक्टर शुकला बोले, आओ चंदर, बैठो, चंदर बगल की कोर्सी पर खीच कर बैठ गया तो डॉक्टर सहाब बुवा जी से बोले, हाँ हाँ बात करो, अरे ये तो घर के आदमी है, इनके बारे में सुधा नहीं बताये तुमें, ये चंदर हैं, हमारे शिष, बहुत अच्छा लड़का है, अच्छा अच्छा भाईया, बैठो, तु तो एक दिन और आये रहो, बीए में पड़तो सुधा के संग, नहीं बुवा जी, मैं रिसर्च कर रहा हूं, वाह, बहुत खुशी हुई भाई तो को देखके, हाँ तो सु पिटिया सुनी मांग लिए, चर-चरावा करते है, रहो हर, बुवा बोली, हाँ तो ये ठीक है, डॉक्टर शुकला बोले, मैं खुद सुधा का ब्याब टालना नहीं चाता, लेकिन ये जो लड़का तुम बता रही हो, तो घर वाले कुछ एतरास तो नहीं करेंगे, और फ आस का डर, नननत की धौफ, हम पत्री मवाई दे थे, मिलवाई लेओ, डॉक्टर शुकला ने स्वीकृती में सिर हिला दिया, तो फिर बिंती के बारे में का कहा थो, अगहन तक टाल दिया जाए न, हाँ हाँ, डॉक्टर शुकला ने विचार में डूबे होए कहा, तो फिर तुम्ही इन जूता पिटाओ, बरनक्कों से कह दियो, आई के कल्चे हमरी छाती पर मूंग दलत है, बुवा जी ने चंदर की और किसी को निर्देशित करते हुए कहा, चली गई, चंदर चुप चाप बैठा था, जाने क्या सोच रहा था, शायद कुछ भी नहीं सोच रहा मगर फिर भी अपनी विचार सुन्यता में ही खोया हुआ सथा, जब डॉक्टर शुकला उसकी और मुड़े और कहा, चंदर तो वह एक दम से चौक गया और जाने किस दुनिया से लोटाया, डॉक्टर साहब ने कहा, अरे तुम्हारी तवियत खराब है क्या, नहीं तो, एक फीकी हसी हस कर चंदर निकाहा, तो मेहनत बहुत कर रहे होंगे, कितने अध्याय लिखे अपने थीसिस के, अब मार्च खतम हो रहा है और पूरा अप्रेल तुम्हें थीसिस टाइप करने में लगीगा, और मई में हर हालत में जमा हो जाना चाहिए, जी हाँ, बड़े थके स में चंदर निकाहा, दस अध्याय हो ही गए है, तीन अध्याय और होने हैं और अनुक्रमाणिका बनानी है, अप्रेल के पहले सप्ता तक खत्म हो ही जाएगा, अब सिवा थीसिस के और करना ही क्या है, एक बहुत गहरी सांस लेते हुए चंदर निकाहा और माथा थामकर बै सुधा के नाम पर चंदर चौक गया, अभी वे सुधा के ही बारे में सोच रहा था, जब बुवजी बात कर रही थी, क्या सोच रहा था, देखो, उसने याद करने की कोशिश की पर कुछ याद ही नहीं आ रहा था, पता नहीं क्या सोच रहा था, पता नहीं था, कुछ साबिर साहब के आ गई है उनके लड़की उनके साथ पढ़ती है ना वहीं गई है बिंती के साथ अब इमतहान को कितने दिन रह गए हैं अभी घूमना बंद नहीं हुआ उनका नई दिन भर पढ़ने के बाद उठी थी उसके भी सिर में दर्द था तो चली गई घूम फिर ले बुगा ने बताया है जनम पत्री दी है मिलवालो फिर तुम जरा सब बाते देख लेना लेकिन तुम तो थीसिस में व्यस्तर होगे कोई नहीं मैं जाकर लड़का देखाऊंगा फिर मई के बाद जुलाई तक सुधा का ब्याह कर देंगे तुम्हें डॉक्टरेट मिल बस हम तो लड़का लड़की दोनों से फारी दॉक्तर शुकला बहुत अजब से स्वरों में बोली चंदर चुप रहा बिंती को देखा तुमने थोड़ी देर बाद डॉक्टर ने पूछा हाँ वही ना जिसको डाट रही थी है उस दिन हाँ वही उसके ससुर आये हुए है उनसे कहना है कि अब शादी अगहन पूछ के लिए टाल दे पहले सुधा की हो जाए वह बड़ी है और हम चाहते हैं कि बिंती को तब तक विदूशी का दूसरा खंड भी दिला दे आओ उनसे बात कर लिए भी डॉक्टर शुकला उठे शंदर भी उठा और उसने अंदर ज बड़े थे और सांस लेते थे तो पुराणों की उस कथा कर प्रदर्शन हो जाता था कि धीरे धीरे प्रत्वी का गूला वरा के मूँपर कैसे उपर उठा होगा सिर पर छोटे छोटे बाल और कमर में कंगोचे के अलावा सारा शरीर दिगंबर सुबा शायद गंगा नहा क कर आये थे क्योंकि पेट तक में चंदन रोली लगी हुई थी डॉक्टर शुकला जाकर बगल में कुर्सी पर बैठ गए कहिए दूबे जी कुछ जलपान किया आपने पलंग शर्मर आई उस विशाल मास पिंड में एक धूडोल आया और दूबे जी जलपान की याद करके गदगद होकर हसने लगे एक थल थलाहट हुई और कमरे की दिवारे गिरते गिरते बची दूबे जी ने उठकर बैठने की कोशिश की लेकिन असफल होकर लेटे ही लेटे कहा सब आपकी क्रिपा है खूब छक्के विश्थान पाया अब जरा शर्वात उर्वत कुछ मिले तो जो कुछ पेट में जलन है सो शाम थो उन्होंने पेट पर अपना हाथ फेड़ते भे कहा अच्छा अरे भाई जरा शर्वत देना डॉक्टर शुकला ने दर्वाजे की ओट में खड़ी हुई भुवा जी से कहा भुवा जी की आवाद सुनाई पड़ी पाप ने इधाय मन की लहाज कम से कम मसक भर के शर्वत तो उलिचे लई है चंदर को हसी आ गई डॉक्टर होते होंगे बुवा एक गिलास में शर्वत लियाई दूबे जी कांक कांक कर उठे और एक सांस में शर्वत गले से नीचे उतार कर गिलास नीचे रख दिया दूबे जी एक प्रात्ना है आपसे नहीं नहीं बात काट कर दूबे जी बोले बस अब हम कुछ न खावें आप बहुत सतकार किये एही से हम चख गए हैं आपको देखके तो हमें बड़ी प्रसनता भाई आप सच्मुच दिव्य पूरुष हो और फिर आप तो लड़की के मामा हो और ब्याशादी में जो है तो मामा का पक्ष देखा जाता है इतो भगवान ऐसा जोड मिलाए हैं कि दूबे जी ने गर्व से कहा चंदर मुश्कुराने लगा अरे सो तो आपकी नम्रता है लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि गर्मियों में अगर ब्या न रखकर जाड़े में रखा जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा तब तक आपके सतकार की हम कुछ तयारी भी कर लेंगे अगहन तक हर तीज तोहार पर लड़के के लिए कुर्ता धोती का कपड़ा और ग्यारा बारा रुपए नजराना जाएगा और अगहन में अगर ब्या हो रहा है तो सास ननत और जठानी के लिए गरम साड़ी जाएगी और जब जब दूबे जी गंगा नहाने प्रयाग रा जाएंगे तो उनका रोचना एक थाल, कपड़े और एक स्वर्ण मंडित जौ से होगा जब डूबे जी ने उठकर अपना जालम जोलम कुरता गले में अटकाया और अपनी गठरी हाथ में उठा कर बोले अच्छा तो अब आग्या देओ हम चली अब और यह रुपिया लड कर दो दूबे जी को अच्छा आओ हम भी चले जब यह लोग लोटे तो बुवा जी एक थैली से कुछ धर निकाल रही थी डॉक्टर शुकला ने नोट बुवा जी को देते हुए कहा लो यह दे गए हैं तुमारे संदी जी लड़की को पांच का नोट देखा तो बुवा जी सुलग उठी ना गहना न गुरिया बिया पक्का कर गए हैं काकच के टुकडे से अपना आप तो सोना और रुपिया का कपड़ा सब लीले को तयार है और देत के दाई पेट पी रा थे जूता पिटव का अरे राम चाही तो जमदूती लहास की बोटी बोटी करके राम जी के कुत्तन को खिलाए हैं चंदर हसी के मारे पागल हो गया बोटी ने थेली का मूँ बांदा और बोली अबहीं तक बिंतिक पता ना है अरुद तुरकन मलेचन के यहां कुछ खा पी लिए तो फिर हमरे यहां गुजारा नहीं हो का बड़ी आजाद हुई कही है सुधा क पाई के आवे देव आज हम भद्रा उतारी थें डॉक्तर शुकला अपने कमरे में चले गए चंदर को प्यास लगी थी तो उसने बुआ जी से एक गलास पानी मागा बुआ ने एक गलास में पानी दिया और बोली बैट के पीओ बेटा बैट के कुछ खा एक डें नहीं बिंती से ही इतनी कटू क्यों है इतने में अंदर चप्पलो की आहट सुनाई पड़ी चंदर ने देखा सुधा और बिंती आ गई थी सुधा अपनी चप्पल उतार कर अपने कमरे में चली गई और बिंती आंगन में आई बुआ जी के पास आकर बोली लाओ हम तरकारी बिंती चुप एक तीखी वेदना का भाव उसके मूँ पर आया उसने आखें जुका ली रोई नहीं और चुपचाप सिर जुकाए हुए सुधा के कमरे में चली गई उसके मन में बेहत तरस आ रहा था इस पिचारी लड़की के लिए जिसके पिता है ही नहीं और जिसे प्रताड़ना के सिवा कुछ नहीं मिला चंदर को बहुत ही ममता लग रही थी इस अभागिन के लिए वह सोचने लगा कितना अंतर है दोनों बेहनों में एक पचपन से ही कितने असीम दुलार वैभव और स्नेह में पली है और दूसरी प्रताड़ना और कितने अपमान में पली और वैभी अपनी ही सगी मास है जो दुनिया भर के प्रती स्नेह मही है बस अपनी लड़की को छोड़कर वकुर्सी पर बैठ कर चपचाप यही सोचने लगा अब आगे भी इस बेचारी को क्या सुख मिलेगा ससुराल कैसी है यह तो ससुर को देख कर ही मालूम देता है इतने में सुधा कपड़े बदल कर हाथ में किताब लिए उसे पढ़ती हुई उसी में डूबे हुई आई औ खाड पर बैठ कई अरे बिंती कैसे पड़ी हूँ अच्छा तुम हो चंदर बिंती उठो उसने बिंती की पीट पर हाथ रख कर कहा बिंती जो अभी तक निचेश्ट पड़ी थी सुधा के ममता भरे सफर्ष पर फूट फूट कर रो पड़ी तो सुधा ने चंदर से कहा क् सुधा दिन बाद आये और आते ही लगे रुलाने उसे समझ गए घूमने के लिए उसे भी डाटा होगा हम साप साप बताए देते हैं चंदर हम तुमारी डाट से लेते हैं इसका ये मतलब नहीं कि अब तुम इस बेचारी पर भी रॉब जाड़ने लगो इससे कभी कुछ क कर दो बेचारी रहा हा तो अच्छी बाट नहीं होगी तुम्हारे दिमाग का कोई पूरजा धीला हो गया है क्या मैं क्यों कहूंगा बींति से कुछ बस पिर यही बात तुम्हारी बूरी लगती है सुधा बिगड़कर बोली क्यों नहीं कहोगे विनति कुछ जब हमें कहते हो तो उसे क्यों नहीं कहोगे हम तुम्हारे अपने हैं तो क्या वह तुम्हारी अपनी नहीं है चंदर हस पड़ा सो क्यों नहीं है लेकिन तुम्हारे साथ न ऐसे निवा न वैसे निवा ये सब कुछ हम नहीं जानते क्यों रहो रही है ये सुधा धमकी के सवर में बोली बुवा जी ने कुछ कहा था चंदर बूला एरे तो उसके लिए क्या रो न इतना समझाया है तुझे कि उनकी तो आदत है हसकर टाल दिया कर चल उट हसती है कि गुदगुदाओं सुधा ने गुदगुदाते हुए कहा बिंती ने उसका हाथ पकड़कर जटक दिया और फिर सिस्कियां भरने लगी नहीं मानेगी तू सुधा बोली अभी ठीक करती हूं तुझे चंदर पकड़ो तो इसका हाथ चंदर चुप रहा नहीं उठे उठो तुम इसका हाथ पकड़ लो तो अभी हम इसे हसाते है सुधा ने चंदर का हाथ पकड़कर बिंती के और बढ़ाते हुए कहा चंदर ने अपना हाथ खीश लिया और बोला वै तो रो रही है और तुम बजाए समझाने के उसे परिशान कर रही हो अरे जानते हो क्यों रो रही है अभी इसके ससुर आये थे बहुत मोटे थे न सोच रही है कि कहीं वो भी मोटे हो सुधा ने फिर उसकी गर्दन गुदगुदा कर कहा बिंती हस पड़ी सुधा उचल पड़ी लो ये तो हस पड़ी अब रोगी अब फिर सुधा ने गुदगुदाना शुरू किया बिंती पहले तो हसी से लोट गई फिर पल्ला समालते हुए बोली छी दी दी वो बैठे है कि नहीं और उठकर बाहर जाने लेगी कहा चली सुधा ने पूछा नहाने जा रही हूँ बिंती पल्ले से सिर ढखते हुए चल दी क्यों? मैंने तेरा बदन चूदिया इसलिए? सुधा हस कर बोली ए चंदर वो गेसु का छोटा भाई है न? हसरत मैंने उसे चूद लिया तो फोरण उसने जाकर अपना मूँ साबुन से धोया और अम्मी जान से बोला मेरा मूँ जूठा हो गया और आज हमने गेसु के अक्तर मिया को दिखा बड़े मज़े के हैं मैं तो गेसु से बात करती रही लेकिन बिंती और फूल ले बहुत छेड़ा हुने बिचारे घबरा गए फूल बहुत चुलबुली है और बड़ी नाजुक है बड़ी बोलने वाली है और बिंती और फूल का खूब जोड़ मिला दोनों खूब गाती है बिंती गाती भी है हमने तो रोते ही देखा है अरे बहुत अच्छा गाती है इसने एक गाउं का गाना बहुत अच्छा गाया था अरे देखो ये सब बताने में हम तुम पर गुस्सा होना तो भूली गए कहां रहे चार रोज? बोलो, बताओ जल्दी से गैस्त थे सुधा, सुधा बोली दूध आजकल पीते हो की नहीं? हाँ हाँ, तीन गाये खरीद ली है चंदर बोला नहीं, मजाक नहीं, कुछ खाते पीते रहना कहीं तबियत खराब हुई, तो अब हमारा इम्तहान है पड़े-पड़े मक्खी मारोगे और अब हम देखने भी नहीं आ सकेंगे अब कितना कॉर्स बाकी है तुमारा कॉर्स तो खत्म था हमारा कुछ कठिनाईयां थी, सो पिछले दो-तीन हफते में मास्टर साहब ने बता दी थी, अब दोहराना है लेकिन बिंती का इमतहान मई में है उसे भी तो पढ़ाना है अच्छा अब चले हम अरे बैठो, फिर जाने कहे दिन बाद आओगे आज भुवा तो चली जाएंगे, फिर कल्चा यहीं पढ़ो तुमने बिंती के ससुर को देखा था? हाँ, देखा था चंदर उनकी रूप रेखा याद करके हस पढ़ा बापरे, पूरे टेंक थे वे तो बिंती की ननत से तुम्हारा ब्या करवा दे करोगे सुधा बोली लड़की इतनी मोटी है उसे कभी डांट लेना तो देखेंगे तुम्हारी हिम्मत ब्या एकदम से चंदर को याद आ गया अभी भुवा ने बात की थी सुधा के ब्या की तब उसे कैसा लगा था कैसा लगा था उसका दिमाग घूम गया था लगा जैसे एक असहनी दर्द था या फिर जाने क्या था जो उसकी नस नस को तोड़ गया एकदम क्या हुआ चंदर अरे चुप क्यों हो गए डर गये मोटी लड़की के नाम से सुधा ने चंदर का कंधा पकड़कर जग जोडते हुए कहा चंदर एक फिंकी हसी हस कर रह गया और चुपचाप सुधा की और देखने लगा सुधा चंदर की निगाह से सहम गई चंदर की निगाह में जाने क्या था एक अजब सा पथराया सोना पन एक जाने किस दर्द की अमंगल चाया एक जाने किस पीड़ा की मूँ का आवाज एक जाने कैसी भी घलती हुई सी उदासी और वे भी कहरी जाने कितनी कहरी और चंदर था कि एक टक देखता जा रहा था एक टक आप अलग सुधा को जाने कैसा लगा यह अपने चंदर तो नहीं यह तो अपने चंदर की निगाह नहीं है चंदर तो ऐसी निगाह से इस तरह अप अलग तो सुधा को कभी नहीं देखता था नहीं यह चंदर की निगाह तो नहीं इस निगाह में न शरारत है न डाट न दुलार और न करुना को जैसे डर लगने लगा जैसे वह कांप उठी नहीं यह कोई दूसरा चंदर है जो उसे इस तरह देख रहा है यह कोई अपरिचित है कोई अजनभी किसी दूसरे देश का कोई व्यक्ति जो सुधा को चंदर चंदर तुम्हें क्या हो गया सुधा की आवाज मारे डर के कांप रही थी उसका मुँ पीला पड़ गया उसकी सांस बैठने लगी थी चंदर और जब उसका कुछ बस न चला तो उसकी आँखों में आसू छलकाए हाथों पर एक गरम गरम बूद आकर पड़ते ही चंदर चौक गया अरे सुधी, अरे पगली, रो मत हमारी तबियत कुछ ठीक नहीं है एक गलास पानी तो ले आओ सुधा अभी भी कांप रही थी चंदर की आवाज में अभी भी मुलाय मियत नहीं आ पाई थी वे पानी लाने के लिए उठी नहीं तुम कहीं जाओ मत तुम बैठो, यहीं उसने उसकी हथेली अपने माथे पर रखकर जोड से अपने हाथों में दबा ली और कहा सुधा, क्या चंदर कुछ नहीं चंदर ने आवाज दी लेकिन लगता था वे आवाज चंदर की नहीं थी नजाने कहां से आ रहा ही थी क्या सिर में दर्द है बिंती, एक ग्लास पानी लियाओ जल्दी से सुधा ने आवाज दी चंदर जैसे पहला सा हो गया अरे, अभी मुझे क्या हो गया था और तुम क्या बता रही थी सुधा, पता नहीं अभी तुम्हें क्या हो गया था सुधा ने घवराई हुई गौरईयों की तरह सहम कर कहा चंदर स्वस्थ हो गया कुछ नहीं सुधा, मैं ठीक हूँ मैं तो यूँ ही तुम्हें परिशान करने के लिए चुप था उसने हस कर कहा हां, चलो, रहने दो तुम्हारे सिर में दर्द जरूर है सुधा बोली बिंती पानी लेकर आ गई थी लो, पानी पीओ नहीं, हमें कुछ नहीं चाहिए चंदर बोला, बिंती जरा पेन बाम ले आओ सुधा ने गिलाज जबरदस्ती उसके मौ से लगाते हुए कहा बिंती पेन बाम ले आई थी बिंती, तु जरा लगा दे इनके अरे खड़ी क्यों है कुरसी के पीछे खड़ी होकर माते पर जरा हलकी उंगली से लगा दे बिंती आग्या कारी लड़की की तरह आगे बढ़ी लिकिन फिर हिचक गई किसी अजनवी लड़के के माते पर कैसे पेन बाम लगा दे चलती है या भी काटके गार देंगे यहीं मुटकी कहीं की खाखाकर मुटानी है जरासा काम नहीं होता बिंती ने हार कर पेन बाम लगाया चंदर ने उसका हाथ बैठ गई तो चंदर भूला अब बताओ क्या बात कर रही थी बिंती के ब्या की न यह उनके ससूर तो बहुत ही भद्धे मालूम पड़ रहे थे क्या देखकर ब्या कर रही हो तुम लोग पता नहीं क्या देखकर ब्या कर रही हैं बुआ असल में बुआ पता नहीं क्यों बिंती से इतनी चिड़ती हैं वह तो चाती हैं किसी तरह से बोज टले सिर से लेकिन चंदर यह बिंती बड़ी खुश है यह तो चाती है किसी तरह जल्दी से ब्या हो सुधा मुस्कुराते हुए बोली अच्छा यह खुद ब्या करना चाती है चंदर ने ताज्जुप से पूछा और क्या अपने ससुर की खूब सेवा कर रही थी सुबा बल्कि पापा तो कह रहे थे कि अभी यह बिये कर ले तब ब्या करे हमसे पापा ने कहा इससे पूछने को हमने पूछा तो कहने लगी ब्ये करके भी वही करना होगा तो बेकार टालने से क्या फाइदा फिर पापा हमसे बोले कि कुछ वजहों से अगहन में ब्या होगा तो बड़े ताज्जुप से बोली अगहन में सुधी तुम जानती हो तो अगहन में उसका ब्या क्यों टल रहा है पहले तुम्हारा ब्या होगा चंदर हस कर बूला वपूंतिया शांत था और इसके स्वर में कम से कम बाहर सिवा चुहल के और कुछ भी न था मेरा ब्या आंखे फाड कर मुझ फैला कर हाथ नचा कर कोतुहल भरे आश्चर से सुध हमारे बिना पापा का काम ही नहीं चलेगा और बाबु साहब तुम किस पर आकर रंग जमाओगे ब्या मेरा सुधा ने मों बिचका कर उपेक्षा से कहा नहीं सुधा मैं गंभीरता से कह रहा हूं तीन चार महीनी के अंदर तुम्हारा ब्या हो जाएगा चंदर उसे विश् पास कोई पोस्ट कार्ड है लाव जरा इस कॉम्रेट को एक चिठ्थी तो लिख दे चंदर बात बदल कर बूला पता नहीं क्यों इस विश्य की बात के चलने में उसे कैसा लगता था कौन कॉम्रेट सुधा ने पूछा तुम भी कम्यूनिस्ट हो गए क्या नहीं जी वो ब उल्वल् sick сог लिख दो सुधा ने पोस्ट कार्ड देते होई कहा तुम्हें पता मालूम है छंद्र जब पूस्ट कार्ड लिख रहा था तो सुधा ने लिख देना कि पापा की सुधा पापा की जयन बचाने के एवाज में आपकी बहुत कृत्त किर्टग्या और कभी चलते हुए कहा चलो अब तुम्हे नई सनक सावार हुई तुम क्या समझ रही हो सोचलिस्ट पार्टी को राजनीतिक पार्टी है वै यह मत करना कि सोचलिस्ट पार्टी में जाओ और लोट कर आओ तो पापा से कहो अरे हम तो समझे पार्टी है वहाँ चाय पीने को मिलेगी वहाँ तो सब लोग लेक्चर देते हैं दत हम कोई बेफकूफ हैं क्या सुधा ने बिगड कर कहा नहीं सौत तो तुम बुद्धि सागर हो लेकिन लड़कियों की राजनीतिक बुद्धी कुछ ऐसी ही होती है चंदर बूला अच्छा रहने दो लड़किया न हो तो काम ही न चले सुधा ने कहा अच्छा सुधा आज कुछ रुपए दोगी हमारे पास पैसे खतम है और सिनुमा देखने जाना जरा चंदर ने बहुत दुलार्च कहा हाँ हाँ जरूर देंगे तुमें मतलबी कहिंके सुधा बोली अभी अभी तुम लड़कियों की बुराई कर रहे थे न तो तुम और लड़कियों में से थोड़ी हो तुम तो हमारी सुधा हो सुधा महान सुधा पिघल गई अच्छा कितना लोगे अपनी पॉकेट में से पांच रुपे का नोट निकाल कर बोली इससे काम चल जाएगा हाँ हाँ आज जरा सोच रहे हैं पम्मी के यहां जाए तब सेकिंड शो जाए पम्मी रानी के यहां जाओगे समझ गए तब ही तुमने चाचा जी से ब्या करने से इंकार कर दिया लेकिन पम्मी तुमसे तेन साल बड़ी है लोग क्या कहेंगे सुधा ने छेडा तो क्या हुआ जी सब यहां ही चलता है चंदर हस कर टाल गया तो फिर खाना यहीं खाते जाओ और कार लेते जाओ सुधा ने कहा मंगाओ चंदर ने पलंग पर पैर फैलाते वे कहा खाना आ गया और जब तक चंदर खाता रहा सुधा सामने बैठी रही और बिंती दोड़ दोड़ कर पूरी लाती रही अब आगे की कहानी सुनने के लिए बने रहिए हमारे चैनल सुनो कहानी के साथ और कमेंट कीजिए उन किताबों के नाम जो आप सुनना चाहते हैं मिलते हैं आपसे अगले भाग में